सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आप सभी दीदी का मैं बहुत आभार प्रकट करना चाहती हूँ आज, क्योंकि आप सभी का प्यार हमें बहुत मिल रहा है दीदी। इसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप इसी तरह अपना प्यार हमारे लिए बनाए रखेंगी। आपको स्वयं सहायता समूह में कोई भी दिक्कत हो रही है तो हमसे कांटेक्ट कर सकती हैं। दीदी हमारा नंबर नोट कर लो, six three eight seven eight seven seven six six two. जी हाँ, ये हमारा मोबाइल नंबर और व्हाट्सएप नंबर दोनों ही है। आप मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकती हैं आपके समूह में अगर कोई भी दिक्कत आ रही है तो। जैसा कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ दीदी, इस वीडियो में भी बताना चाहूँगी कि आप लोग पंचसूत्र का पालन जरूर करें। जी हाँ, साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, ये एक मंत्र है। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह का एक मंत्र है। इसको आप सभी अच्छे से याद कर लीजिए और इन नियमों का पालन करते रहिए। जी हाँ, इन नियमों के बिना स्वयं सहायता समूह अधूरा है। आप सभी दीदियों से निवेदन है कि इन पंच सूत्रों को आप सभी पालन करें और अपने समूह को अच्छे से चलाएं, क्योंकि सरकार द्वारा बहुत सी योजनाएं आ रही हैं। अगर आपको योजनाएं पानी है तो आपको पंचसूत्र का पालन करना होगा। जी हाँ, तभी आपको वरीयता दी जाएगी सबसे पहले योजनाओं का। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह से जुड़ी बहनों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए रोजगार एक्सप्रेस, जी हाँ दीदी, रोजगार एक्सप्रेस की शुरुआत की जा रही है। जी हाँ, हो चुकी है और कुछ जगह भी की जा रही है। इसके जरिए उन्हें चार पहिया वाहन उपलब्ध कराए जाएंगे, जिनके, जिनसे वह बच्चों को स्कूल छोड़ने, माल परिवहन जैसे तमाम कार्य कर सकेंगी। प्रारंभिक चरण में शासन की योजना दस समूहों को वाहन, जी हाँ, प्रारंभिक चरण में शासन की योजना दस समूहों को वाहन उपलब्ध कराने की है। इसके बाद में योजना को आगे बढ़ाया जाएगा। ग्रामीण महिलाओं को सीधे, जी हाँ, रोजगार से जोड़ने के लिए स्वयं सहायता समूह के जरिए कई कार्य शुरू कराए गए हैं। इनमें बिजली बिल वसूली, राशन की दुकान, बैंकिंग, जी हाँ, बैंकिंग सखी एवं पोषाहार जैसे कार्य अहम हैं।
अब शासन ने रोजगार एक्सप्रेस के जरिए महिलाओं को रोजगार मुहैया कराने का निर्णय लिया है। जनपद में दस हजार से अधिक स्वयं सहायता समूह पंजीकृत हैं। इनमें तीन वर्ष से अधिक पुराने करीब डेढ़ हजार स्वयं सहायता समूह हैं। इनमें से प्राथमिकता के आधार पर योजना के लिए समूहों को चयनित किया जाएगा। इसके अलावा इनका बैंकिंग लेन देन भी साफ सुथरा रहना चाहिए। जी हाँ, इनका बैंकिंग लेन देन साफ सुथरा रहना चाहिए। समूह इस वाहनों को भरवाहक अथवा परिवहन के कार्यों में इस्तेमाल कर सकेंगे। ब्लॉकवार समूहों के चयन की कवायद तेज कर दी गई है। उन समूहों को प्राथमिकता दी जाएगी जो तीन वर्ष पुराने होने के साथ जिनके सीसीएल खाते भी दुरुस्त होंगे। जी हाँ, जिनके सीसीएल खाते भी दुरुस्त होंगे। बैंकिंग लेन देन भी साफ सुथरा रहना चाहिए। उपायुक्त डॉक्टर एन एन मिश्रा के मुताबिक जनपद में डेढ़ हजार से अधिक समूह तीन वर्ष से अधिक पुराने हैं। उनके बीच, जी हाँ, उनके बीच से चयन किया जाएगा। जल्द ही वाहन उपलब्ध करा दिया जाएगा। और दीदी कई जगहों पर तो आजीविका एक्सप्रेस दिए भी जा चुके हैं। जी हाँ, हमारे पेंड्रा ब्लॉक में एक नहीं दो दो दीदियों को, तीन तीन दीदियों को आजीविका एक्सप्रेस दे दिया गया है। जी हाँ, वह आजीविका एक्सप्रेस से अच्छा खासा इनकम कर रही हैं और समय समय से ऋण वापसी भी कर रही हैं। जी हाँ, हमारे पेंड्रा ब्लॉक बहुत अच्छा है और बहुत ही आगे करता है। कोई भी काम, जो भी रोज़गार आते हैं सबसे पहले यहाँ आता है और महिलाओं को प्रोत्साहित भी करते हैं करने के लिए और रोज़गार पहुँचाते भी हैं। इनके लिए जी हाँ दीदी, मैं आप सभी को बता दूँ, मैं अपने पेंड्रा ब्लॉक की बहुत ही आभारी हूँ क्योंकि इनका कार्य बहुत ही अच्छा है। क्योंकि दीदी जब से हम समूह में खुद जुड़े हैं तब से काफ़ी हमारे यहाँ परिवर्तन हो चुका है। जी हाँ, हमारे अंदर खुद परिवर्तन हो चुका है। इसीलिए आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि आप लोग स्वयं सहायता समूह को जुड़ें और ट्रेनिंग जो भी दिया जा रहा हो, जी हाँ, ट्रेनिंग जो भी दिया जा रहा हो उससे आप लोग जाके ट्रेनिंग दीजिए और अच्छे से ट्रेनिंग दीजिए कि आपको जो भी ट्रेनिंग दिया जाए उस ट्रेनिंग को इतना अच्छा दीजिए कि आप उसमें निपुण हो जाइए।
क्योंकि हमारे ब्लॉक द्वारा जो भी अब तक मैंने ट्रेनिंग ली है, उसको मैंने तहे दिल से धैर्य रख कर पढ़ाई की और उसमें अच्छे नंबर भी आए। और आज मैं इस मुकाम पे हूँ कि आप लोग को भी कुछ बता सकती हूँ। जी हाँ जो भी मैं आपको योजनाएँ बताती हूँ, रजिस्टरों के बारे में बताती हूँ, ये सब किसके द्वारा है? समूह के ही तो द्वारा है। पहले तो मैं समूह में जुड़ी थी, मेरे पास भी कोई इनकम का स्रोत नहीं था, लेकिन जब मैं स्वयं सहायता समूह में जुड़ी, हम लोगों ने खुद का बीस रुपये का बचत स्टार्ट किया। बचत स्टार्ट करके दीदी हम लोग ने भी लोन लिया, मैंने भी लोन लिया, मेरी फ्रेंड ने भी लोन लिया, सभी दीदियों ने लोन लेकर अपना अपना काम स्टार्ट किया। एक बात आप सभी से कहना चाहूँगी कि दीदी आप लोग कभी भी समूह से ऋण लेकर अन्यथा व्यर्थ खर्च ना करें। आप लोग जब भी समूह से पैसा लें, कोई बिजनेस करें। जी हाँ, मैंने देखा है जो दीदियाँ पैसा लेके इधर उधर इन्वेस्ट कर देती हैं, उनको पैसा भरने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो आप सभी दीदियों से अनुरोध है, आपके भाई हस्बैंड जो भी करते रहे हों और जो भी कर रहे हों, आप लोग क्या करिए, समूह से जो भी पैसा ऋण लीजिए, उस ऋण को कोई बिजनेस में लगाइए। जी हाँ, आपके यहाँ जो बिजनेस हो रहा हो या आपके मैके में जो बिजनेस हो रहा हो, जिसका आपको एक्सपीरियंस हो, नॉलेज हो, उस बिजनेस को आप लोग स्टार्ट कर लीजिए। जी हाँ, समूह से पैसा लेकर समय समय से ऋण वापसी करिए, बचत करिए, ब्याज दीजिए, तो यही समूह आगे चल के काफ़ी पैसा देगा। आज आप सोच रहे हैं कि दीदी बीस हज़ार से क्या होगा, कितनी दीदियाँ कॉल करती हैं बीस हज़ार से क्या होगा, तो दीदी कभी छोटी पूंजी को ख़राब ना समझें, छोटी पूंजी से ही बड़ी पूंजी होती है। आज आप दस हज़ार का ऋण ले रही हैं तो आप दुकान करें, कल आप बीस हज़ार का ऋण लीजिएगा, एक दिन ऐसा होगा आप एक लाख तक का ऋण ले पाएंगी, लेकिन आपको योग्यता साबित करनी होगी। जी हाँ, आप सभी दीदियों से अनुरोध है कि पैसा लेकर दीदी इधर उधर इन्वेस्ट ना करें, आप लोग समूह से पैसा लेकर कोई बिजनेस स्टार्ट करें, क्योंकि जब आय होगा तभी व्यय होगा, तो जब आय होगा तभी हम ब्याज भर पाएंगे। अगर हम पैसा लेके कहीं इधर उधर खर्च कर दिए तो हम ब्याज नहीं भर पाएंगे और मूल भी फंस जाएगा, तो हमारा समूह का क्रेडिट जो है ख़राब हो जाएगा। तो आप उतने ही से समाप्त हो जाइएगा, आगे चल के आपको ज़्यादा ऋण नहीं मिलेगा। तो समूह इसीलिए बनाए जा रहे हैं दीदी कि आप सभी दीदियाँ एक साथ जुटकर समूह को अच्छे से चलाएं, खुद का बचत करें और समय समय से ऋण वापसी करें, ज़्यादा से ज़्यादा ऋण लेने की कोशिश करें और ऋण लेकर कोई बिजनेस स्टार्ट करें, कोई काम करें ऐसा कि जिससे दो पैसा इनकम हो, क्योंकि दो पैसा जब तक आपको इनकम नहीं होगा आप ब्याज कहाँ से भरेंगी, तो ब्याज भरना ही है, एक परसेंट ही क्यों ना, लेकिन ब्याज तो भरना है ना। तो इस पैसे को आप जो है इधर उधर इन्वेस्ट ना करें, आप लोग कोई बिजनेस करें।
और रह गई नौकरी की बात दीदी, नौकरी भी बहुत आती हैं। तो आप अगर पढ़ी लिखी होंगी, योग्य होंगी तो आपको भी ज़रूर मिलेगा। जी हाँ, आप लोग प्रयास जारी रखें, अपने ब्लॉक से संपर्क बनाए रखें, आपका काम आपके ब्लॉक के ही थ्रू दिया जाएगा। जी हाँ, एक बात के ध्यान दें, कोई भी योजना आएगी मैं आपको अवगत करा दूंगी, लेकिन उस योजना को पाने के लिए आपको आपके ब्लॉक तक जाना आना होगा। जी हाँ, नहीं तो समूह सखी दीदी होंगी, वो आपको बता देंगी कि कौन सी योजनाएं चल रही हैं। तो चलिए दीदी, ज़्यादा नहीं बात करूँगी, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा दीदी वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दें। दीदी आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रही हैं, क्या बात है? आप लोग को समूह नहीं चलाना है, समूह चलाना है ना, समूह चलाइए दीदी। अगर आप लोग समूह चलाएंगे तो ज़रूर ज़रूर एक दिन गरीबी पीछे चली जाएगी और समूह आगे चला जाएगा। हम लोग का मिशन है, जी हाँ, हमारा खुद का भी मिशन है कि गरीबी को हटाना है और अपनी गरीब बहनों को आगे लेकर कर्ज मुक्त बनाना है। क्योंकि देखा जा रहा है जैसे जैसे गरीबी है उतना ही ज़्यादा सबके पास दीदियों के ऊपर कर्ज है। तो कर्ज से मुक्त होइए और गरीबी को हटाइए। और कुछ दीदी एक बात और करना चाहूँगी, आप लोग खर्च कम करिए। जी हाँ, जैसे कि आदत तो होता है, करना नहीं चाहिए, फिर भी मैं आप लोग को एक सलाह दूंगी कि लेडीज़ लोग जो हैं फिजूल खर्ची जो है बोलते हैं कॉस्मेटिक पे करती हैं, ये चीज़ें ना करें तो शायद कुछ खर्च बच सकें। तो चलिए दीदी, नाराज़ नहीं होइएगा, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दीजिए। आज के वीडियो में दीदी इतना ही, धन्यवाद।